नमस्कार आप देख रहे हैं दर्शनियूज मैं हो दिव्यान्सू बिहार के काराकाट लोकसभा सीट पर आज इंडिया गटबंदन के प्रत्यासी राजा राम सिंग कुस्वाहा ने नमांकन कर दिया जी हाँ काराकाट लोकसभा चेत्र अस्तित्त में आया है तब से सभी चुनाओं में कुस्वाहा की ही जीत वी है जिसकारण अब इस चेत्र को कुस्वाहा लैंड कहा जाने लगा है लोकसभा चुनाओं में एक बार फिर कुश्वाहा प्रत्यासियों के बीच भिढंत है बाश्पा नीत आराजग यानि एंडिये के गटबंदन ने राश्ट्रिय लोक मोर्चा के अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वाहा को काराकाट से प्रत्यासि बनाया है जबकि इंडिया प्रत्यासि हैं यहां से और कहा जा रहा है कि काराकाट में बेहत दिल्चस्प लड़ाई होगी उपेंद्र कुश्वाहा और राजाराम सिंग कुश्वाहा के बीच में लेकिन आपको ये भी बता दें कि यहां पर पवन सिंग भी मैदान में है जी हाँ पवन सिंग भोशप बिरादरी से जिनकी संक्या काराकाट में अच्छी खासी है और अगर वोट काटेंगे तो निश्चित तोर पर NDA गटमंदन यानि उपेंद्र कुश्वाहा का ही वोट काटेंगे जिससे राजाराम सिंग कुश्वाहा की स्थिती जो है वो मजबूत होती नजर आ रही है य चुनाव है क्योंकि देश में संविधान लोकतंत्र का सवाल है और देश की जनता इस बार संविधान को किसी भी कीमत पर खतम करने के पक्ष में नहीं है कुछ ताक्तें साजिश कर रही हैं संविधान के खिलाफ देश के लोकतंत्र के खिलाफ तो यह चुनाव सबसे पहला चुनाव के बाद देश की खेती हमारे हाथ में रही चाहिए को नीलाम नहीं होना चाहिए और तीसरा बड़ा एजेंडा है कि देश में एक ऐसी सरकार बने जो अगली पीड़ी की जवाब दे ही अपने कंधों पर ले सके सम्मान जनक रोजगार की विवस्था कर सके इसके पाई-चारा और एक्ता और अमन कायम हो यह सारे सवाल हैं इसके साथ-साथ खेती को लावकारी बनाने का बड़ा प्रश्न है कि फसलों को वाजिब दाम मिले सीटू प्लस 50% स्वामिनाथन कमिशन ने जो कहा उसके अनुरूप फसलों का दाम मिले और खरीर की कानूनी गार देश लगातार भुखमरी के मामले में ग्लोबल हंगर इंडेक्स में नीचे जा रहा है यह बेहर शर्म की बात है कि हिंदुस्तान जैसा देश बंगला देश नेपाल और पाकिस्तान जैसे देशों संसे भी भुखमरी के लिष्ट में नीचे हो गया है तो यह सम मुद्दे हैं इसके साथ अस्थानिय मुद्धों में नहरों का सवाल है आज के सर्वे के आधार पर सोन नहरों का अधुनिकी करन करो और इंदरपुरी जलाशे का शिक्र निर्मान करो डालमिया नगर उद्योग समूह का जिर्नोधार हो दिहरी को जिला बनाने की मांग भी हम घूम रहे अगर नहरों के निर्मान का सवाल विख्रम गंज में पुटियर उद्योगों के निर्मान का सवाल विभिन्य तरह के अस्थानिय मुद्धे भी उठे हैं मैं समझता हूं कि वहां क्याने प्रतिनियों के साथ मिल करके चुनाव जीतने के बाद हम एक बड़ी कारियोजना ब का समचित समधान निकलना चाहिए इस बीच में बहुत सारी जगहों पर आग लगने से हमारे तेरह बच्चे और और अड़तें मर गए कच्छमा विराहिपूर में और रुपहता में तो इन दोनों जगह पर बड़ा जनसंगहार हुआ एक तर से अगनी कांड के जरिये और उस इसमें सबसे बड़ी बाती है कि प्रधान मंत्री लगातार बोलते हैं कि हमने हर घर को नल जल दे दिया पका मकान बना दिया गय सिलिंडर दे दिया लेकिन इन घरों में कहीं तो गय सिलिंडर नहीं था नल जल नहीं था उनके घर पक्के के घर नहीं थे तो लगता है कि सरक तो सुना आपने राजाराम सिंग कुस्वाहा को 2008 के परिसीमन के समय काराकाट वजूद में आया और 2009, 2014 और 2019 में हुए लोकसवा चुनाओं में जीत कुस्वाहा जाती के नेताओं की हुई 2009 में राजद के डॉक्टर कांती सिंग को जद्यू के महाबली सिंग ने हराया तो 2014 के चुनाओं में एंडिये का गठबंदन की तरब से रालोस्पा के प्रत्याशी बने उपेंद्र कुस्वाहा ने जीत दर्ज की और तब आरजडी की डॉक्टर कांती सिंग चुनाओं हार ग एंडिये की तरब से जद्यू प्रत्याशी महाबली सिंग ने ततकालिन महागठबंदन का हिस्सा रहे राष्ट्रिये लोग संतापाटी के उपेंद्र कुस्वाहा को हराया राजाराम सिंग का प्रदर्शन तीनों ही चुनाओं में खराब रहा है जब तीनों दल भाजपा राजाराम सिंग का प्रदर्शन बहतर होना तय है तो अब देखिए क्या होता है काराकाट की जो लड़ाई है वो भी बहत दिल्चस्प है यहाँ पर AIM-AIM के उमिद्वार भी है और यहाँ पर निर्दलिये उमिद्वार भी है लेकिन राजाराम सिंग कुस्वाहा को क्योंकि पिछले तीन चुनाओं में राजाराम सिंग जरूर प्रत्याशी बने है लेकिन उन्हें तीनों मेहार मिली है तो क्या इस बार राजाराम सिंग कुस्वाहा को जीत का स्वाद मिलेगा खेर यह तो चार जून को ही पता चलेगा आपको क्या लगता है कमेंट करके ज जारी है देखते रहें दर्शनी उज